Assalamu alaikum welcome to student tube आज के इस lecture में 9th class biology chapter है 4 topic है हमारे पास nervous tissue nervous tissue is composed of neurons which transmit information to other cells अब nervous tissue जो है वो neurons से मिलकर बने होते हैं जो के दूसरे cell तक information transmit करते हैं यानि के information पहुंचाते हैं nervous tissue is found in the brain, spinal cord and nerves अब nervous tissue जो हैं वो कहां पाए जाते हैं ब्रेन में पाए जाते हैं इनके दिमाग में, spinal cord यानि कि जो रीर की हटी होती है वहां पर and nerves में It is responsible for coordinating and controlling many body activities nervous tissue जो हैं जिसम के मुखतलिफ जो आजा हैं उनके दर्मियान रापता और उन्हें काबू में रखने का काम अन्जाम देते हैं यानि कि ये इनके responsibility होती है It stimulates muscle contraction, creates an awareness of the environment and plays a major role in emotion, memory and reasoning ये जो है ये अजलात के खिचाओ यानि के जो हमारा muscle है उसका खिचना और इसके डावा जो हमारे environment से related जो भी आगाही देनी होती है वो इसके पाद जजबात, यादाश ये तमाम चीजों के अफाल अन्जाम देने में एहम किरदार अदा करते हैं अब इन तमाम जो functions हैं इन तमाम अफाल को अन्जाम देने के लिए ये जो nervous tissue है इसमें मौजूद जो cells होते हैं उनको एक दूसरे से रापते में रहना होता है और ये रापता जो है वो electronical impulses की मदद से अन्जाम पाता है अब यहाँ पर जो है ये human का nervous system दिया हुआ है जिसमें यहाँ पर ये रा human nervous system इसमें यहाँ पर brain यहाँ पर spinal cord ठीक है ये जो read की हड़ी होती है ये spinal cord कहलाती है ये है spinal nerves ठीक है यहाँ पर यहडिया नहीं है यह nerves है यानि कि nervous tissue है ठीक है यह जो पूरा निजाम है human nervous system का ठीक है इसके बाद यहाँ पर अगर आप देखें तो यह है cell body यानि कि जो cell की जो body है इसके बाद यह है nucleus का cell का इसके बाद यहाँ पर है dendritus sheath यानि कि जो लिफाफा है long distance फिह nerve fiber direction of impulses अब यह देखें यहाँ से arrow जो है वो उपर की तरफ जा रहा है that means कि यह impulse जो होते है electrical impulses उनकी sim थे यानि कि electrical impulse है वो उपर की तरफ जा रहे हैं यहाँ पर जो यह है sensory receptor जैसे यह है sensory neuron ठीक है यानि कि जो हमारे sensory related neurons होते हैं for example अगर हम किसी चीज को touch करते हैं और अगर वो चीज जो है वो बहुत गरम होती है for example आपने किसी पॉट को touch किया और वो इतना गरम है तो आप फॉरण से अपना हाथ उससे हटा लेते हैं तो यह किस पजा से होते हैं यह sensory neurons जो होते है उनकी मदद से होता है जो कि फॉरण से electric impulse के जरीए जो signal है वो mind तक पहुचाते हैं और हम फॉरण से अपना हाथ उससे हटा लेते हैं इस पूरे process को होने में second भी नहीं लगता है यानि कि second से भी कम time लगता है तो यह वो तमाम cells है इसके बाद हैं यहाँ पर motor neuron यह है exon यह ह ठीक है फिर है यहाँ पर multipolar neuron अब motor neuron जो है इसके cell जो है body में different जगा पर locate होते हैं और उसके action जैसे कि यहाँ पी action है तो action is basically a fiber ठीक है spinal cord की outside होते हैं जो के directly और indirectly जो है organs को muscles को और glands को जो है वो control कर रहे होते हैं ठीक है तो जो nervous system है उसमें different cells होते हैं उनके अलग-अलग काम है तो यह था आज का lecture जिसमें हमने देखा nervous tissue उमीद करती हूं कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा वीडियो help पूरा हो तो आपने से करना है लाइक शेयर चैनल पे न्यू है तो subscribe की बगएर मच आईगा बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए लाहाफ़ज